नमस्कार, मैं राखी और आप देख रहे हैं News thirty one Uttarakhand. Ramnagar में देर शाम कोसी नदी का पानी अचानक बढ़ने के कारण पूछड़ी के पास एक ट्रैक्टर ट्रॉली के साथ तीन युवक कोसी नदी में फंस गए। इस दौरान मौके पर भारी हड़कंप मच गया, जिसके बाद पुलिस प्रशासन और वन विभाग के साथ दमकल की टीम पहुंची, लेकिन तब तक नदी में फंसे युवक खुद ही जैसे तैसे नदी से बाहर निकल आए। लेकिन इसके बाद अब मामले को लेकर विवाद शुरू हो गया है। तो क्या है ये पूरा मामला, चलिए आपको भी बताते हैं। दरअसल देर शाम कोसी नदी में पानी बढ़ने से नदी में गए तीन लोग ट्रैक्टर ट्रॉली के साथ बुरी तरह फंस गए। वहीं इस दौरान सूचना मिलने पर सी ओ बलजीत सिंह भाकुनी, कोतवाल आशुतोष सिंह के अलावा वन विभाग और दमकल विभाग के कर्मचारी मौके पर पहुंचे, लेकिन तब तक नदी में फंसे तीनों युवक खुद ही सुरक्षित नदी से बाहर निकल गए। इस दौरान ट्रैक्टर ट्रॉली नदी के बीचों बीच फंस गई, जिसके बाद मौके पर हड़कंप मच गया। हालांकि कुछ देर बाद जे सी बी मशीन की मदद से नदी में फंसी ट्रैक्टर ट्रॉली को भी बाहर निकाल लिया गया है, जिसके बाद मामले में विवाद शुरू हो गया, जिस पर कुछ लोगों का कहना था कि नदी में फंसी ट्रैक्टर ट्रॉली में मौजूद लोग अवैध खनन करने के लिए गए थे, लेकिन विभागीय अधिकारियों का कहना है कि वाहन स्वामी ने बताया कि ट्रैक्टर ट्रॉली कूड़ा फेंकने के लिए गई थी, क्योंकि कल गांव में कूड़ा डालने को लेकर ग्रामीणों में जमकर हंगामा हुआ था। वहीं मामले में तिराई पश्चिमी वन प्रभाग के डी एफ ओ बलवंत सिंह शाही का कहना है कि उनके संज्ञान में भी मामला आया है। ट्रैक्टर ट्रॉली अवैध खनन करने के लिए गई थी। डी एफ ओ ने बताया कि मामले में चालक और आसपास के लोगों से पूछताछ की जा रही है। अगर मामला अवैध खनन का पाया गया तो इस पर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी।
कोसी नदी में एक ट्रैक्टर जो है फंस गया था। सूचना मिलते ही हमारी टीम वहाँ पर मौके पर थी और जैसे ही वो कोसी नदी से रात में उसको निकाला गया तो उसमें कोई उपखनिज तो मिला नहीं। फिर भी उसको ड्राइवर को पूछा जा रहा है कि वो जब नदी इस समय चुगान के लिए बंद है तो वो क्यों गया था, उसकी उसको रेंज ऑफिस में बुला के बुलाए पूछताछ की जा रही है।
उत्तराखंड से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।